बॉड मॉर्निंग अवेवन उमीद है आप लोग फैरियस होंगे सब अच्छ होंगे यहां की ओर मस्जिद है सबसे पराणी हिस्टिरिकल मस्जिद जाव मस्जिद के नम से बोले आता है काफे ही बड़ी मस्जिद है यह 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 देखिए पुई मार्केट है यह यहां की पार मार्केट है और जिससे आप में लोग ने देखा होगा यूटूब अगयरा पर आप अब दो के चैनल पर आप है असे मतुक्स मार्केट तक रही है यह देखिए यह प्लानी इतनके बनी हुए है इसे सेकंड पर इभी है शॉप्स कुछ देखिए इसकार इंटरी लेने जारे अनदर इसके आप कितनी पुरानी मस्जिद और 13-94 अबेगी है और इसमें आप सब आप सब कुछ पढ़ सकता है इसके पूली डिटेल इसमें मस्जिद में से मस्जिद कितनी शांदार मस्जिद है बहुत ही प्यारी मस्जिद है यह देखिए और यह इस चीज आपको एक चीज दिखाता हो फांसियत यह सब लकड़ी की है यह सब चीड़ है कर देखिए नजारा हमारे सबी साथी फोटोग्राफिक करवा रहे हैं अभी हम यह करवाएंगे इसकी हाइट देख सकते हैं आप अगउने देख सकते हैं पांस आपर बैठ बैठ अब यहां यहां का वुझभान ऊवर्जौ करते है इसमें वुझभ करते हैं सभी साथी वर यह HE ये फ्रंट है और ये चारो साइड में नमाज पढ़ सकते हूं ये लाइन टाइप का दे रखा है जो बाहर पढ़ना चाहे वो बाहर पढ़े है और काफी ही खुशूरत है जितनी तारीफ पर उतनी कम है अभी मैं आपको अंदर ले चलता हूं दिखाता हूं जिलके अंदर से चारो तरफ से मैं इसमें चारो तरफ से मैं इसमें चारो तरफ एकी जैसा दे रखा है बट ये इदर इमाम साब कड़े होते हैं यहां पर नमाज पढ़ाते हैं फ्रंट यह इसका कि देखें आप कितना ही शामदार मश्जिर है माशा अल्ला है आपको बताना भूलिए आज हमारा लोग का कश्मीर के अंदर चौथा दिन है और आज हम लोग श्री निगर में हैं और इसके बाद हम लोग जाएंगे डल जील यह देख सकते हैं यहां से सामने से पहाल पर कुई किला टाइप के बनाए है अब हम जा रहे हैं दूसरी जगह पर आपको दिखाते हैं क्या क्या है इस पूरा एरिया मंजित का ही है और यहीं पर नमाज वगर होती है इस अधर काबा है देख सकते हैं जानमाजे और यह बीच में रास्ता निकला है निकलने आने जाने का कि आपको एक चीव जाना जाता हूं फ्रेंड्स यह पूरी मज़ी जो है इसकी च्छाथ बिम पिलर्स यह टोटल सब लकड़ी के हैं और तक्रीबर यह 400 साल पुरानी है इस देख सकते हैं आप पास से कि आप देख सकते हैं पाउंटन में चलो हो गया ताकि नमाजी आए और वजू करें इस पानी से चलता रहते हैं बहुत शांदा आए बहुत अफुक्त हो रहते हैं वाइस मज़िद से हम निकल चुके हैं अब हम लोग यह यहां के मार्केट देख सकते हैं और अब के बाद हम गा रहे हैं तर्घ मुत्रूम चाह दर्गात है और हम पर हमारे हैं क्ल्द सभी सभात वूरत हैं तो कि अ कि यह लोग दर्गा पैंटब प्रकेश तरह आएं यह कि दोस्ता तूं थे के ज़ीं यहां का शामने देख रहे हैं दर्गा है हजरत मगदूम शाह की और सामने देख सकते हैं इंडियन फ्लाइट कर देख सकते हैं हमारे सभी साती ठक गए हैं जिसमां यासिन भाई सबसे ज्यादा हमारे थक्यों में देख सकते हूं कह रहते हैं कि यहां कार आ सकती है पैदल क्यों लाए यहीं पर मजीद है इंशालला नमाज यहीं पढ़ेंगे हम लोग देख सकते हैं अध्राइब जढ़ोजकर करें आप इड़ेदें हुआ जढ़ोज़ करतें करतें कर दो अशुराइब टूर्स बाहराईब या दिरिव आड़ेद आपाइब आपनां ऐड़ेदनी दो ये जढ़कर आई कि देख सकते हैं यह शरी नगर का क्यों है पूरे यह पूरा सब शरी नगर दिखाई देगा और यह कोई हिस्टोरिकल यह को हिस्टोरिकल बंगला टाइप पर रिकरा चोटा मोटा जो भी है और वह गंडोला यह पेबल देख सकते हैं यह गंडोला है तो भी हम बैटेंगे अब दोन चाहिव रोपे का टिकेट ले लिया है और हम लोग जा रहे हैं यह हैं आमिर भाई अम्रान भाई आसु भाई यह रोपे दरास्ता है यह देख सकते हैं हम लोग जा रहे हैं गंडोला हो बैटके मुझे देखिए विव आ रहे हैं वह बहुत ही शांदर चला है अब हम चलाएंगे यह उसके बाई यह लोग देखेंगे यह लोग देखेंगे अब यह देख सकते हैं आप जितना प्यारा सीन है और हमारे इम्रान में बतारते हैं यह कश्मीर का यानि की श्री नगर का सबसे बड़ा गुर्दु आ रहा है यह आपको पूरा व्यों दिख रहा है श्री नगर का यह पूरा श्री नगर शहर है हमारा बहुत अच्छा बह गंडोला पर हम लोग बैट चुके हैं और पीछे हमारे म्रान भाई आसु भाई भी व्यूडियो को मज़ा ले रहे हैं और जैसा भी हो अच्छा है क्योंकि हम लोग को वहां पर मिलने ही पाए ता मुपका बैटने का पीशे हुना पीशे गुलमार्ग में बंद था कमने का इसी पर बैट लें यही के मज़ा ले लें क्योंकि गंडोला के ख्वाईश थी अपनी गंडोला पर बैट लिए यह हमारे भाई है देखिए अमिर भाई हमारा भी लीजिए जी जरौब जो लोग है जो नगा पूरा मजा लिया और बहुत ही अच्छा डिसेशन लिया और जो मेरे साथ ही थे बहुत बुरा डी पड़ गया है बहुत ही अफ्सोस में जो भी हो कहेंगे ने बठाए अफ्सोस में बट उनके ली वीडियो बन नहीं है तो बारा उनको दिखाए जाए जाए वीडियो ये वान लाइप कम दकस में